आगे बढ़ते हैं हम लोग। डेवलपमेंट ऑफ पीरियोडिक टेबल में डोबेरनियर के फेल होने के बाद, न्यूलैंड के फेल होने के बाद और लोथर मेयर के फेल होने के बाद, हाँ लोथर मेयर भी फेल हुआ है, लोथर मेयर भी फेल हुआ है, समझ में आ रही मेरी बात? उसके भी ड्रॉबैक्स थे, उसके भी लिमिटेशंस थी, उसके बारे में मैं बात नहीं कर रहा हूं अभी, समझ गए होगे क्यों? क्योंकि ग्राफ की हेल्प से कोई पीरियोडिक टेबल नहीं बना सकता। ग्राफ एक्यूरेसी नहीं देता है, ग्राफ एक एलिमेंट्री अप्रोच देता है ताकि आप लोग मैथमेटिकल कैलकुलेशन कर सकें ग्राफ की हेल्प से। अब ये कोई मैथ्स तो है नहीं और ना ही कैलकुलेटिव अप्रोच हम लोग देखने जा रहे हैं। हमें यहाँ कॉमन सेंस और सेंस ऑफ ह्यूमर से ये देखना है कि एलिमेंट्स को किस तरीके से अरेंज किया जा रहा है। लोथर मेयर ग्राफिकल मेथड के जरिए डेवलपमेंट ऑफ पीरियोडिक टेबल में अपनी भागीदारी दे तो रहा है, लेकिन वो एक्यूरेसी से नहीं दे रहा, एक्यूरेट नहीं है। आगे चल के लोथर मेयर का ही जो स्टेटमेंट था वो हमारे मेंडलीव के काम आया, क्योंकि मेंडलीव ने पिछले तीन साइंटिस्ट को देखते हुए अपनी पीरियोडिक टेबल में कोई गलती ना करे, इसलिए उसने कुछ अच्छा करने की कोशिश की। ठीक है, सो मेंडलीव की periodic table just Lothar Meyer के बाद आई। ठीक है, मेंडलीव क्या बोलता है? मेंडलीव कहता है कि एलिमेंट्स की फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टी, सुनना मेरी बात, मेंडलीव बोलता है एलिमेंट्स की केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टी पीरियोडिक फंक्शन होती हैं, किसका? एटॉमिक वेट का। अब यहां पर मैं आपको शांति से एक बात समझाऊंगा। लोथर मेयर ने कहा था, लोथर मेयर ने क्या कहा था? एलिमेंट्स की फिजिकल प्रॉपर्टी पीरियोडिक फंक्शन होती हैं एलिमेंट्स के एटॉमिक वेट का। लेकिन मेंडलीव क्या कह रहा है? फिजिकल के साथ साथ मेंडलीव केमिकल प्रॉपर्टी का नाम भी ले रहा है। मेंडलीव कह रहा है कि एलिमेंट की केमिकल प्रॉपर्टी और फिजिकल प्रॉपर्टी पीरियोडिक फंक्शन होती है एटॉमिक वेट का, ये मेंडलीव कह रहा है। ठीक है, और इसी के साथ साथ हम लोग मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स भी देखेंगे। मेंडलीव पीरियोडिक टेबल के भाई कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स भी हमें देखने हैं। क्या है कैरेक्टरिस्टिक्स, दिखाते हैं। सबसे पहली बात तो ये फिक्स हो गई कि मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल जो है वो एलिमेंट्स के एटॉमिक वेट पर डिपेंड कर रही है, यानी कि एलिमेंट के एटॉमिक वेट पर बेस्ड है। ठीक है, थोड़े और आगे चलते हैं।
1869 ये वो टाइम था जब मेंडलीव अपनी पीरियोडिक टेबल को बना रहा था। उस समय पर जितने नोन एलिमेंट्स थे उनकी क्वांटिटी थी 63, ठीक है, 63 elements were known. Okay, noble gas उस समय पर नहीं बनी थी, बाद, सॉरी डिस्कवर नहीं हो पाई थी, उसके बाद आई है, ठीक है। सो नोबल गैस उस समय पर नहीं डिस्कवर हुई थी। अब थोड़ी और आगे की कहानी देखते हैं। सबसे पहले हम ये बात करेंगे कि इतने सारे साइंटिस्ट फेल क्यों हो रहे हैं एलिमेंट्स को अरेंज करने में। इतने बड़े-बड़े साइंटिस्ट जिन्होंने अपना पूरा जीवन, जिन्होंने अपनी पूरी लाइफ खाली रिसर्च में निकाल दी, फिजिक्स को दे दी, केमिस्ट्री को दे दी, ठीक है, समझ में आ रही मेरी बात, फिर भी ये लोग एलिमेंट्स को अरेंज नहीं कर पा रहे हैं यार, फेल हो रहे हैं। ऐसा कैसे चलता है मेरे भाई? इतने में तो कोई भी बंदा जेई में ऑल इंडिया रैंक वन ले आया है। इतने बड़े-बड़े साइंटिस्ट जितने, जिन्होंने इतना स्टडी किया है, पूरे अपनी लाइफ किताबों के बीच निकाल दी, छोटी सी लेबोरेटरी में चार दीवारों के बीच निकाल दी, दोस्त यार भाई बहन बीवी गर्लफ्रेंड सब छोड़ दिया, ठीक है ना भाई, तो ये फेल क्यों हो रहे हैं? इन सब की इज्जत संभालने आया था मेंडलीव, ठीक है, इन सब की इज्जत को संभालने आया था मेंडलीव। मेंडलीव के लिए एक बहुत प्यारा स्टेटमेंट मैं यहां पर रिप्रेजेंट करूंगा। He was the first scientist to classify the elements in a systematic manner in horizontal rows and vertical column, जिससे बनी पीरियोडिक टेबल। इसने संभाली बाकियों की इज्जत, इसने कहा डोबेरनियर चुपचाप साइड हट जाओ, न्यूलैंड न्यूजीलैंड चले जाओ, और लोथर मेयर तुम बैठ जाओ आराम से, ठीक है, अब हम हैं, हम देख लेंगे। पहला साइंटिस्ट था जिसने बोला कि एलिमेंट की केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज पीरियोडिक फंक्शन होते हैं एलिमेंट के एटॉमिक वेट का, यानी कि एटॉमिक वेट ही बाद में जाके बेस बना है मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल का। और ये पहला साइंटिस्ट था जिसने वर्टिकल कॉलम्स, ठीक है, जिसने वर्टिकल कॉलम्स और हॉरिजॉन्टल रोज में एलिमेंट को क्लासिफाई किया, तब जाके एक पीरियड तैयार हुआ, ठीक है। अब उसके पीरियड के बारे में और भी हम लोग बात करेंगे। तो हॉरिजॉन्टल रोज को नाम दिया गया क्या? पीरियड्स, ठीक है, समझ में आ रही मेरी बात। और उसके टाइम पर मतलब जितने भी एलिमेंट्स नोन थे ना 63, तो वो सिर्फ 7 पीरियड्स क्रिएट कर पाया ताकि वो अच्छे से क्लासिफाई कर सके, ठीक है। मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल में 7 पीरियड थे और 7 पीरियड्स में ही 63 एलिमेंट्स इस तरीके से अरेंज हुए कि वर्टिकल कॉलम अपने आप बनते चले गए।
जिन्हें बाद में ग्रुप कहा गया, ठीक है। वर्टिकल कॉलम जो थे जिन्हें बाद में ग्रुप कहा गया वो आठ थे, मतलब सेवन पीरियड्स में, सेवन रोज में और एट कॉलम्स में 63 एलिमेंट्स को सेट कर दिया गया था एकदम बहुत बढ़िया तरीके से, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको इस लास्ट लाइन का एक बहुत बेहतरीन एक्सप्लेनेशन दूंगा। आपकी स्क्रीन के सामने एक ऐसी लैंग्वेज लिखी हुई है जिसमें आप ये सोच सकते हैं कि मेंडलीव ने ऐसा क्या किया कि 63 एलिमेंट्स क्लासिफाइड हो गए। उसने हर एक ग्रुप को डिवाइड किया, ठीक है। उस एक सबसे बड़ी बात होती है कि आइडेंटिफिकेशन के लिए आप उसको कोई नाम देते हैं, one two three four five six seven eight nine, इस तरीके से आप कोई नाम देंगे, A B C D E F G H I J K, इस तरीके से आप कोई नाम देंगे। उसने नाम दिए, उसने कॉम्बिनेशन में नाम दिए, ओके। सो जो एट्थ ग्रुप बने हैं, हर ग्रुप को मेंडलीव ने एक प्रॉपर नाम दिया, ठीक है, कोड नेम के साथ। आप ऐसा कह सकते हैं कि कोड नेम दिया उसने, ठीक है। उसने सेवंथ तक ग्रुप डिवाइड किए, ठीक है, और उसने उन सेवंथ ग्रुप को ए और बी की कैटेगरी में डिवाइड किया, यानी कि first A first B, second A second B, third A third B, fourth A fourth B, fifth A fifth B, sixth A sixth B, seventh A seventh B, इस तरीके से, ठीक है। मेरी बात सुनिएगा। और ये जो कैटेगरी इसने डिवाइड की ए और बी वाली, इसे कहते हैं सब ग्रुप्स। एक ग्रुप का डिवाइडेशन नोन एज सब ग्रुप, ठीक है। अब जो ए वाला सब ग्रुप था, ठीक है, ए वाला सब ग्रुप था, उन एलिमेंट्स को उसने क्या नाम दिया? Normal elements. और जो बी वाला सब ग्रुप था उसने क्या नाम दिया उन एलिमेंट्स को? Transition elements. अब नॉर्मल एलिमेंट्स क्या होते हैं और ट्रांजिशन एलिमेंट्स क्या होता है, means what do you mean by normal elements, what do you mean by transition elements, ये हम लोग आगे जाके देखेंगे। ओके, सुनाओ, कंटिन्यू करते हैं। और अब मेरी बात अच्छे से सुनना। वो जो सेवंथ ग्रुप है, आपको दिखाई दे रहा है ना ये, सॉरी ये सेवंथ नहीं एट्थ है। क्या है कि पीपीटी डिजाइन वाले देखते नहीं। सुनाओ, उसमें नाइन एलिमेंट्स रखे गए थे, ठीक है, और वही ट्रांजिशन मेटल ग्रुप थे। आगे जाके दिखाता हूं मैं, टेबल आएगी ना तब देखना, ठीक है। The elements belonging to the same group exhibit similar properties. मान के चलिए कि ये कोई वर्टिकल ग्रुप है, वर्टिकल रो है, ठीक है, पहला एलिमेंट है एक्स, दूसरा एलिमेंट है वाई, तीसरा एलिमेंट है जेड, ठीक है, चौथा एलिमेंट यहाँ पे मान के चलिए कि ये लैम्डा है। अब मैं ये कहना चाहता हूं इस लास्ट पॉइंट के करस्पॉन्डिंग कि सेम ग्रुप में जितने भी एलिमेंट्स आ रहे हैं उन सब की प्रॉपर्टी सेम है। यानी कि अगर देखा जाए तो x की प्रॉपर्टी, y की प्रॉपर्टी, z की प्रॉपर्टी और लैम्डा की प्रॉपर्टी सेम है, सेम प्रॉपर्टी, ठीक है। समझ में आ रही मेरी बात? सेम ग्रुप सेम प्रॉपर्टी रखते हैं। अब हम बात करेंगे मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस के बारे में, ठीक है। तो इन्हें आप मेरिट्स कह लो, डीमेरिट्स कह लो, व्हाटएवर। सो गाइज एक एक करके हम लोग एक एक चीज के बारे में बात करेंगे। सबसे पहली बात तो ये थी, बहुत खुशी हो रही थी कि मेंडलीव ने 63 नोन एलिमेंट्स को क्लासिफाइड किया पीरियड्स और रोज में, ठीक है। ग्रुप बनाया, ग्रुप के बाद सब ग्रुप बनाया, उसके बाद उसने नॉर्मल एलिमेंट्स, ट्रांजिशन एलिमेंट्स को सेपरेट किया ताकि हम लोग ईजिली आइडेंटिफाई कर सकें, ठीक है। सो, सबसे पहले हम बात करेंगे एडवांटेजेस के बारे में, यानी कि एलिमेंट्स की स्टडी बहुत ही आसान हो गई। जब तक मेंडलीव अपनी पीरियोडिक टेबल नहीं दे पाया था तब तक एलिमेंट्स की स्टडी बहुत ही टफ मानी जा रही थी, ठीक है। अब एलिमेंट्स की स्टडी आसान हो गई है और स्टडी में क्या-क्या कर सकते हैं आपकी स्क्रीन के सामने है। ये पहली बार था, first time of all known elements were classified in groups according to their similar properties. ये पहली बार हो रहा था जब एलिमेंट्स को ग्रुप में क्लासिफाइड किया गया उनकी सिमिलर प्रॉपर्टीज के बेसिस पर, ताकि एलिमेंट्स की स्टडी बहुत आसान हो जाए, ठीक है। So study of the properties became easier, ये सबसे बड़ा एडवांटेजेस था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट, जितने भी नए एलिमेंट्स आ रहे थे, जैसे जैसे डिस्कवर होते जा रहे थे नए एलिमेंट्स, ठीक है, उनके लिए भी कुछ ना कुछ प्रेडिक्शंस किए जा रहे थे। अब अगर नया एलिमेंट आएगा तो क्या प्रॉपर्टी रखेगा, कैसा होगा, एनालाइज कैसे करेंगे, स्टडी कैसे होगी, केमिकल प्रॉपर्टी क्या होगी, फिजिकल प्रॉपर्टी क्या होगी, एटॉमिक साइज क्या होगा, वॉल्यूम क्या होगा, डेंसिटी क्या होगी, मेल्टिंग पॉइंट क्या होगा, बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा, डेंसिटी क्या होगी, एवरीथिंग, ठीक है ना। सो गाइज नए नए एलिमेंट्स की प्रेडिक्शन पॉसिबल होती जा रही थी, ठीक है। अब मेंडलीव के इस कदम से मतलब पूरा फिजिक्स का वर्ल्ड पूरा देखो, केमिस्ट्री बनी बनाई नहीं थी, सब कुछ फिजिक्स है, फिजिक्स की स्टडी के लिए केमिस्ट्री आई थी। मतलब ये एलिमेंट्स की डिस्कवरी करना, एलिमेंट्स के बारे में रिसर्च करना, ये सब फिजिसिस्ट का काम था, ठीक है। लोथर मेयर, न्यूलैंड, डोबेराइनर, ये कोई केमिकल साइंटिस्ट नहीं थे, फिजिसिस्ट थे सबसे बड़े। ओके, केमिस्ट्री बाद में बनी है स्टडी के लिए, हम लोगों के लिए, ताकि हम एग्जाम दें, पास हों, इंजीनियर बने, डॉक्टर बने, व्हाटएवर, ठीक है। तो मेंडलीव के इस कदम से, मतलब इस स्टेप से, इस डिसीजन से, यानी कि मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल से ऐसा इंकरेजमेंट मिला कि नए नए एलिमेंट्स की प्रोडक्शन पॉसिबल हो गई और various scientist including Mendeleev also, ठीक है, नए नए एलिमेंट्स की खोज में जुट गए, ठीक है। और मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल में जहां जहां रोज या फिर कॉलम से मिलकर जो टेबुलर फॉर्म क्रिएट की गई थी, जहां जहां वेकेंट स्पेस था, वहां उन एलिमेंट्स को उनकी प्रॉपर्टी के बेसिस पर सेट किया जा रहा था। इस तरीके से पीरियोडिक टेबल और बड़ी होती जा रही थी और क्लासिफाइड होती जा रही थी, ठीक है। मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल में मेरिट्स में हम लोग बहुत सारी चीज़ें ऑलरेडी देख ही चुके हैं, ठीक है ना। अब एक बार और इस पॉइंट को और इस एग्जाम्पल को मैं अच्छे से आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। ओके, सो जैसा कि आप लोग जानते हैं, मेंडलीव की जो पीरियोडिक टेबल थी दोस्तों, उसने अपनी पीरियोडिक टेबल में वेकेंट स्पेस भी अवेलेबल रखा था। वो वेकेंट स्पेस क्यों अवेलेबल रखा था? क्योंकि मेंडलीव जानता था कि उसके बाद जो आने वाला टाइम है, उसके बाद जो आने वाले साइंटिस्ट हैं, उसके बाद जो आने वाले फिजिसिस्ट हैं, वो सब लोग अपनी अपनी रिसर्च करके नए नए एलिमेंट्स की डिस्कवरी जरूर करेंगे। मेंडलीव को इस बारे में अच्छे से प्रिडिक्शन था कि फ्यूचर में और भी एलिमेंट डिस्कवर किए जाएंगे। सो, मेंडलीव के इस प्रिडिक्शन के बेसिस पर अपनी पीरियोडिक टेबल में उसने वेकेंट स्पेस अवेलेबल रखा ताकि फ्यूचर में डिस्कवर होने वाले एलिमेंट्स को उन वेकेंट स्पेस में जगह दी जाए, लेकिन वो जगह भी किसी रूल और रेगुलेशन को फॉलो करके ही दी जाएगी। और वो रूल्स और रेगुलेशन क्या होंगे? वो होंगे प्रॉपर्टीज की सिमिलैरिटीज, ठीक है। अब जैसा कि आपके सामने अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने इसके बारे में बात की, मैं आपको अच्छे से समझा देता हूं। मेंडलीव ने कुछ एलिमेंट्स के बारे में प्रिडिक्शन की, ठीक है। अभी आप ये मत सोचिए कि गाइज ये कोई एलिमेंट है स्कैंडियम, मान के चलिए अभी मैं पूरा एक, एक बार में इरेज कर देता हूं, ठीक है ना, मेरी बात सुनना। जस्ट सपोज इसका नाम मेंडलीव प्रिडिक्ट करता है एक्स, इसका नाम प्रिडिक्ट करता है वाई, इसका नाम प्रिडिक्ट करता है जेड, और इसका नाम प्रिडिक्ट करता है मान लो गामा, ठीक है।
ये चार एलिमेंट्स मेंडलीव अपनी पीरियोडिक टेबल में अवेलेबल वेकेंट स्पेस के लिए प्रिडिक्ट कर देता है, ठीक है। ये फ्यूचर में चल के स्कैंडियम, गैलियम, जर्मेनियम और टेक्नीटियम कहलाएँगे, that is different thing. अभी मैं मान लेता हूँ कि मेरा नाम मेंडलीव है और बहुत समय पहले की बात है, मैं इन चार एलिमेंट का प्रिडिक्शन करना चाहता हूँ, ठीक है। अब मेरी बात अच्छे से सुना, ये चार एलिमेंट मेरे हाथ में है। The elements for whom position and properties were defined by Mendeleev even before their discovery. समझ में आ रही मेरी बात? ये वर्ड रॉन्ग लगा, डिस्कवरी आएगा यहाँ पे, it doesn't matter, इससे ज्यादा अपने को सोचना नहीं है डिक्टेशन वगैरह। मेंडलीव ने एक्स, वाई, जेड और लैम्डा जैसे एलिमेंट्स की पोजीशन और प्रॉपर्टी को उनकी डिस्कवरी से पहले ही प्रिडिक्ट कर लिया था, ठीक है। एक्स, वाई, जेड और लैम्डा जैसे एलिमेंट्स की पोजीशन और प्रॉपर्टी को मेंडलीव ने पहले ही प्रिडिक्ट कर लिया था। उसे पता लग गया था कि एक्स एलिमेंट को मुझे अपनी पीरियोडिक टेबल में कहाँ रखना है, वाई एलिमेंट को पीरियोडिक टेबल में कहाँ रखना है, जेड एलिमेंट को पीरियोडिक टेबल में कहाँ रखना है और लैम्डा एलिमेंट को पीरियोडिक टेबल में कहाँ रखना है। समझ में आ रही मेरी बात? इसलिए उसने ब्लैंक स्पेस छोड़ा अपनी पीरियोडिक टेबल में, ओके। अब एक एग्जांपल से मैं आपको यहाँ समझाना चाहता हूँ, यहाँ से ध्यान दीजिएगा, यहाँ से, ठीक है। Blank space at atomic weight 72 in silicon group. Silicon का जो ग्रुप था, ठीक है, सिलिकॉन ग्रुप में एक ब्लैंक स्पेस छोड़ा गया। वो ब्लैंक स्पेस जिस एलिमेंट के लिए छोड़ा गया था उस एलिमेंट का एटॉमिक वेट 72 होना था। तो मेंडलीव को तो नहीं पता था कि उस एलिमेंट का नाम क्या रखा जाए। जैसे मैंने आपको बताया कि मैंने नाम यहाँ पर एक्स दिया है, वैसे ही मेंडलीव ने वहाँ पर निकनेम दिया। निकनेम क्या दिया? ईके सिलिकॉन। ईके सिलिकॉन का मतलब क्या होता है? सिलिकॉन जैसी सिमिलर प्रॉपर्टी रखने वाला एलिमेंट, सिलिकॉन की तरह सिमिलर प्रॉपर्टी रखने वाला एलिमेंट, जिसे बाद में चलकर, जिसे बाद में एक नाम दिया गया, क्या नाम दिया गया? जर्मेनियम नाम दिया गया, ठीक है। फिर हम बात करेंगे हमारे नेक्स्ट पॉइंट की। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? सिमिलरली अदर एलिमेंट्स भी इसी तरीके से डिस्कवर किए गए, मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल में उन्हें रखा गया। और आगे की बात करते हैं गाइस, ठीक है। अब जैसे मैं आपको एक बात बताता हूँ, मेंडलीव ने एक और, और एलिमेंट डिस्कवर किया जिसका निकनेम मेंडलीव ने ई के एल्यूमिनियम दिया, जो आगे चल के गैलियम बना। अब मैं आपको यह बात बताना चाहता हूँ कि ई के एल्यूमिनियम का जो डेरिवेटिव है जो आगे चल के गैलियम बना, इनकी प्रॉपर्टी सेम है।
एल्यूमिनियम और गैलियम की प्रॉपर्टी सेम है। सिमिलरली ईके बोरोन करके कोई एलिमेंट प्रिडिक्ट किया गया, जिसे बाद में आगे चलकर स्कैंडियम कहा गया, यानी कि बोरोन स्कैंडियम की प्रॉपर्टी, ठीक है ना, समझ में आ रही मेरी बात। सिमिलरली सिलिकॉन वाले केस के लिए जर्मेनियम आ गया, मैंगनीज के लिए टेक्नेटियम आ गया। जिसे ईके सिलिकॉन कहा जा रहा है वो एक्चुअल में कौन है अपना, जर्मेनियम। जिसे ईके मैंगनीज कहा जा रहा है वो एक्चुअल में कौन है अपना, टेक्नेटियम। जिसे ईके एल्यूमिनियम कहा जा रहा है वो कौन है अपना, गैलियम। ईके बोरोन कौन है अपना, स्कैंडियम। समझ में आ रही मेरी बात? और आगे बढ़ते हैं। मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल का सबसे बड़ा एडवांटेज और मेरिट ये था कि हमने यहाँ पर एक ऑब्जर्वेशन देखी। कुछ एलिमेंट्स ऐसे भी होते थे जिनके एटॉमिक वेट में कुछ माइनर सी एरर्स होती थी। जब मेंडलीव ने अपनी पीरियोडिक टेबल प्रपोज की तो वो माइनर एरर भी दूर हो गई, ठीक है ना। तो अब यही मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये एक बहुत बड़ा मेरिट है, एडवांटेज है, ठीक है, कि एलिमेंट के एटॉमिक वेट में जो डाउट हुआ करता था वो भी करेक्ट कर दिया गया। कैसे, इसे मैं समझाना चाहता हूँ फिजिकल केमिस्ट्री के वे में। एक फॉर्मूला होता है atomic weight is equal to valency multiplied by equivalent weight. मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो आप देख रहे हैं इक्विवेलेंट वेट, ये है आपकी 11th class. मैं यहां पे अच्छे से समझाना चाहता हूँ ये कहाँ से आया। 11th class की physical chemistry chapter number one mole concept आपको पढ़ाया जाता है। क्या पढ़ाया जाता है? Mole concept. Mole concept में आपको इक्विवेलेंट वेट निकालना सिखाया जाता है। मैं यहाँ नहीं सिखाऊँगा क्योंकि हम मोल कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ रहे हैं। ओके, आप लोग पढ़ चुके हैं, मैं मान के चल रहा हूँ आपको आता है। नाउ अब आपको एक और चीज बताता हूँ, ये है वैलेंसी। ये भी आपको कहाँ सिखाई जाती है? वैसे तो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में भी सिखाई जाती है, लेकिन इसकी शुरुआत हो चुकी होती है क्लास 11th की फिजिकल केमिस्ट्री के एटॉमिक स्ट्रक्चर वाले चैप्टर से। किससे? क्लास 11 की फिजिकल केमिस्ट्री के एटॉमिक स्ट्रक्चर वाले चैप्टर से वैलेंसी की कहानी शुरू हो जाती है। समझ में आ रही मेरी बात? ये एक्चुअल में ये जो कॉन्सेप्ट आप देख रहे हैं, ये जो फॉर्मूला आप देख रहे हैं, ये हमारी 11th class की पीरियोडिक टेबल का है भी नहीं। ये फॉर्मूला कंप्लीटली बेस्ड है फिजिकल केमिस्ट्री से। कहाँ से? फिजिकल केमिस्ट्री का फॉर्मूला है ये। बेसिकली कहाँ सिखाया जाता है इसको? इसे सिखाया जाता है मोल कॉन्सेप्ट में, जिसका एप्लीकेशन हम एंटायर केमिस्ट्री में करते हैं डाउटफुल एलिमेंट्स के एटॉमिक वेट को करेक्ट करने के लिए। ठीक है, अब मैं आपको इस फॉर्मूले का पूरा एक्सप्लेनेशन यहाँ पर इस पैराग्राफ के जरिए समझाऊँगा। एक किताबी लैंग्वेज आपकी स्क्रीन के सामने रिप्रेजेंट की गई है, लेकिन मैं उस किताबी लैंग्वेज के जरिए आपको नहीं समझाऊँगा। मैं आपको थोड़ा यूनिक वे में समझाऊँगा, इसे और अच्छे से मॉडिफाइड करके। ठीक है, सबसे पहले आप लोग ये देखिए, मैं यहाँ पर एक एग्जांपल ले रहा हूँ। एग्जांपल है मेरे पास एलिमेंट बेरिलियम का। आपको इस पैराग्राफ में यह इंडिकेट किया जा रहा है कि बेरिलियम का इक्विवेलेंट वेट 4.5 है और beryllium according to theoretical concept trivalent element में काउंट होने वाली स्पीशीज है। तो इस हिसाब से बेरिलियम का एटॉमिक वेट होना चाहिए 13.5। तो अब इस पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे यह समझ में आ रहा है कि बेरिलियम को किसके बीच में रखा जाए। भाई बेरिलियम को मैं रखना, देखो कार्बन का वेट होता है 12, यानी कि बेरिलियम को कार्बन के जस्ट बाद रखना चाहिए, बेरिलियम को कार्बन के जस्ट बाद रखना चाहिए, है ना, क्योंकि कार्बन के बाद बेरिलियम के बाद आ जाएगा नाइट्रोजन जिसका वेट है 14। तो हमारे पास जो रॉन्ग डेटा अवेलेबल है उसके हिसाब से हमारा कॉमन सेंस हमारी गलती को भी सही एक्सेप्ट करता है। हमें पता लगा बेरिलियम का गिवन या फिर कैलकुलेटिव इक्विवेलेंट वेट 4.5 है, बेरिलियम का थ्योरेटिकल कंसेप्चुअल वैलेंसी का वैल्यू 3 है क्योंकि उसे ट्राइवेलेंट माना जा रहा है। एटॉमिक वेट निकालने के लिए मैंने वैलेंसी का मल्टीप्लाई इक्विवेलेंट वेट में किया, यानी कि मैंने 3 का मल्टीप्लाई 4.5 में किया, मेरा आंसर आया 13.5। कार्बन का वेट होता है 12 और नाइट्रोजन का वेट होता है कितना, 14। तो 13.5 कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में लाई करेगा। इस हिसाब से हमारा दिमाग हमें यह कहने को मजबूर कर रहा है कि बेरिलियम की पोजीशन कार्बन और नाइट्रोजन के बीच होनी चाहिए, ठीक है। और अगर हम इसी कंसेप्ट को सही मानते हुए चलें तो हमारी पीरियोडिक टेबल बर्बाद हो जाएगी, हमारा सारा का सारा कंसेप्ट ही बर्बाद हो जाएगा। इसके लिए सबसे पहले हमें दो चीजों को अच्छे से सोचना होगा, क्या हमारा इक्विवेलेंट वेट बेरिलियम का सही है या नहीं। इसके लिए आपको मोल कॉन्सेप्ट यानी कि फिजिकल केमिस्ट्री की कैलकुलेटिव अप्रोच लगानी पड़ेगी। Then उसके बाद आपको यह भी समझना पड़ेगा कि क्या हमारी वैलेंसी सही है बेरिलियम की, अगर नहीं है तो हमें उसके बारे में भी सोचना होगा। उसके बारे में कैसे सोचेंगे, वैलेंसी के बारे में सोचना है तो आपको टॉपिक दिया जा रहा है एटॉमिक स्ट्रक्चर। जब एटॉमिक स्ट्रक्चर नाम का चैप्टर खत्म होता है वहाँ पर आपको क्वांटम नंबर के बाद एक बढ़िया सा कॉन्सेप्ट सिखाया जाता है जिसका नाम होता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, जिसमें आपको सारे के सारे नोन एलिमेंट्स का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना सिखाया जाता है थ्रू क्वांटम नंबर कॉन्सेप्ट। तो बेरिलियम के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के बारे में आपको जब पता लगता है that is two S two, that is two S two. Beryllium second period का एलिमेंट है, बेरिलियम के एस ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन अवेलेबल है, बेरिलियम का डुप्लेट कंप्लीट है, ठीक है ना, स्टेबल मोड में है, लेस रिएक्टिव है, ऐसा माना जा रहा है। लेकिन अब मैं आपको एक और बात बताऊँगा, जब मेंडलीव की टेबल में 13.5 के लिए कोई वेकेंट स्पेस नहीं था। तब मेंडलीव के भेजे में एक बात आई। मेंडलीव के भेजे में क्या बात आई कि या तो मेरा इक्विवेलेंट वेट गलत निकाला है मैंने, या तो मेरे वैलेंसी की वैल्यू गलत आई है। मेंडलीव को और रिसर्च करने पे पता लगा कि एक्चुअली बेरिलियम की जो वैल्यू है वैलेंसी की, that is 2 not 3। इस हिसाब से देखा जाए तो बेरिलियम का जो एटॉमिक वेट निकल कर आया that is 9 not 13.5, और 9 के अकॉर्डिंग वेकेंट स्पेस उसकी पीरियोडिक टेबल में अवेलेबल था। इस हिसाब से बेरिलियम का एटॉमिक वेट करेक्ट करते हुए उसे सही प्लेस पर रखा गया और पीरियोडिक टेबल में कोई किसी तरीके की एरर नहीं आई, as per Mendeleev's experiment, analysis and thesis. आगे बढ़ते हैं, ठीक है। सिमिलरली बेरिलियम की तरह यूरेनियम, इंडियम, गोल्ड और प्लेटिनम के भी एटॉमिक वेट को करेक्ट किया गया, ठीक है। थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। अब मेरी बात अच्छे से सुनिएगा। अब हम बात करते हैं बेरिलियम, अ, मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल के मोर मेरिट्स और एडवांटेज के बारे में। तो सबसे पहले मैं बात करूँगा स्टडी ऑफ एलिमेंट्स। तो कौन-कौन से एलिमेंट्स की स्टडी आसान हो गई। यह पहली बार था जब मेंडलीव सभी नोन एलिमेंट को क्लासिफाइड कर पा रहा था ग्रुप्स में according to their similar property. ये पहली बार हो रहा था जब डोबेराइनर फ्लॉप हुआ, न्यूलैंड फ्लॉप हुआ, लोथर मेयर फ्लॉप हुआ, बट मेंडलीव कहीं ना कहीं सक्सेस लेता जा रहा था अपनी रिसर्च में, ठीक है। तो यह भी उसका एक मेरिट है जब उसने पहली बार सभी नोन एलिमेंट्स को बहुत बढ़िया तरीके से क्लासिफाइड किया ग्रुप्स के अकॉर्डिंग, जहाँ पर सिमिलर प्रॉपर्टीज उसको ऑब्जर्वेबल होती हुई दिखाई दे रही थी। समझ में आ रही मेरी बात? यह बहुत ही आसान काम पड़ गया उसके लिए। Then थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। मेंडलीव ने यह भी सोचा कि मेरे बाद और मेरे टाइम के बाद जितने भी नए साइंटिस्ट आएँगे, नई रिसर्च होंगी, तो नए नए एलिमेंट्स डिस्कवर होते जाएँगे, तो उसने उनकी प्रिडिक्शन के बारे में भी सोचा नए एलिमेंट्स के, ठीक है। तो इससे एक ऐसा इंकरेजमेंट मिला कि नए नए एलिमेंट्स की डिस्कवरी के लिए साइंटिस्ट अपना अपना रिसर्च करने लग गए थे और मेंडलीव उन्हीं एलिमेंट्स के लिए कहीं ना कहीं अपनी पीरियोडिक टेबल में गैप छोड़ता हुआ गया कि वो जैसे ही डिस्कवर होंगे उन्हें उसकी पीरियोडिक टेबल में सेट कर दिया जाएगा फ्यूचर में, ठीक है। थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। जैसा कि अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने इसके बारे में बात करी कि भाई जो स्कैंडियम है, जो गैलियम है, ठीक है, जर्मेनियम है, ये सब हम लोगों ने देख लिया ना एक एक करके। थोड़ा और आगे बढ़ते हैं जरा।
ये सब हो गया हमारा ना। हाँ, अब डीमेरिट्स की बात आ गई। अब डीमेरिट्स की बात आ गई है तो भाई अब हम बात करेंगे demerits of Mendeleev'sPeriodic table. सबसे पहला डीमेरिट ये था कि हाइड्रोजन को कहां रखा जाए। मुझे एक बात अच्छे से पता है कि हाइड्रोजन जो है वो मेरे लिए एक नॉन मेटल स्पीशीज है, है ना। हाइड्रोजन गैसियस स्टेट में अवेलेबल है। हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वन एस वन, यानी कि हाइड्रोजन के एस ऑर्बिटल में एक इलेक्ट्रॉन अवेलेबल है, है ना। समझ में आ रही मेरी बात ना? और थोड़े आगे की बात करते हैं। हाइड्रोजन की पोजीशन डीमेरिट क्यों है मेंडलीव के अकॉर्डिंग, यह भी मैं आपको बता देना चाहता हूं। यह इसलिए है क्योंकि हाइड्रोजन जो है वो एल्काइली मेटल्स के साथ भी बॉन्ड बना सकता है। एल्काइली मेटल्स कौन? जो पीरियोडिक टेबल में फर्स्ट ए में रखे गए हैं। फर्स्ट ए में कौन-कौन रखा गया है मैं साइड में आपको लिख के बताता हूं। लिथियम रखा गया है, सोडियम रखा गया है, अरे यार एक मिनट रुकना जरा, ठीक है, लिथियम रखा गया है, सोडियम रखा गया है, पोटेशियम रखा गया है, रुबिडियम रखा गया है, सीजियम रखा गया है, फ्रांशियम रखा गया है। हाइड्रोजन जो है वो एल्काइली मेटल्स के साथ भी रिसेंबल हो सकता है। कैसे? लिथियम हाइड्राइड पॉसिबल है, बन जाता है। सोडियम हाइड्राइड बनाना भी पॉसिबल है, पोटेशियम हाइड्राइड बनाना भी पॉसिबल है, रुबिडियम हाइड्राइड बनाना भी पॉसिबल है। इसी तरीके से मैं आपको समझाना चाहता हूं। और ये हेलोजन के साथ भी रिसेंबल हो जाता है, जो कि सेवंथ ए में रखा गया है। हेलोजन्स के साथ कैसे? भाई एच एफ बनाना पॉसिबल है, एच सी एल बनाना पॉसिबल है, ठीक है, एच बी आर बनाना पॉसिबल है, एच आई बनाना पॉसिबल है। आप देख रहे हैं हाइड्रोजन एल्काइली मेटल्स के साथ भी रिसेंबल हो सकता है और हाइड्रोजन हेलोजन्स के साथ भी रिसेंबल हो सकता है। समझ में आ रही है मेरी बात? यहां पर जैसे ही हाइड्रोजन रिसेंबल होता है हेलोजन्स के साथ, तो हाइड्रोजन अपना डुप्लेट कंप्लीट कर लेता है केमिकल बॉन्ड बना के। वहीं दूसरी तरफ हेलोजन अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर लेते हैं केमिकल बॉन्ड बना के। Similarly, similarly lithium hydride, sodium hydride, potassium hydride भी अपना इलेक्ट्रॉन का कंप्लीट स्टेबिलिटी फॉर्मेट गेन कर लेते हैं केमिकल बॉन्ड के थ्रू। इसलिए मैं ये कह सकता हूं कि according to Mendeleev'sPeriodic table, position of hydrogen is One of the demerit और डिसएडवांटेज ऑफ this. ठीक है, अब मैं आपकी बात करता हूं, हाइड्रोजन कहां रखें समझ में नहीं आ रहा था अभी। फिर दूसरा डीमेरिट ये था कि जस्ट सपोज कि अगर इन केस किसी एलिमेंट का कोई आइसोटोप हमारे सामने निकल कर आता है तो हम उसे कहां रखें। मेंडलीव जब अपनी पीरियोडिक टेबल बना रहा था तो उसने एलिमेंट्स के आइसोटोप्स के बारे में जरा भी नहीं सोचा, और अगर सोचा भी होगा तो उसे यह समझ नहीं आया कि आइसोटोप्स को किस तरीके से जगह दी जाए। क्योंकि मैं आपको पहले भी बहुत बार बता चुका हूं मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल का स्टेटमेंट था क्या। मैं एक बार फिर से बता देना चाहता हूं। एलिमेंट्स की केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज पीरियोडिक फंक्शन होते हैं एलिमेंट्स के एटॉमिक वेट की, और हम जानते हैं, हमने एटॉमिक स्ट्रक्चर में बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ा है आइसोटोप्स क्या होते हैं। आइसोटोप्स का मतलब होता है same, same atomic number but different atomic weight और atomic mass for a particular element. ठीक है, तो जस्ट सपोज मान लीजिए कि भाई मेरे पास हाइड्रोजन के आइसोटोप कुछ इस तरीके से अवेलेबल हैं, ड्यूटेरियम एंड ट्रिटियम, जहां पर एटॉमिक नंबर तो सेम है बट मास डिफरेंट। समझ में आ रही मेरी बात? Mass different. अब अगर देखा जाए मेंडलीव के स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग तो हमें किसे प्रायोरिटी देनी चाहिए? ट्रिटियम को। एटॉमिक मास उसका ज्यादा है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में हम सेट करते हैं एलिमेंट्स को पीरियोडिक टेबल में, देन ड्यूटेरियम देन हाइड्रोजन। लेकिन वेकेंट स्पेस छोड़ के ही नहीं गया मेंडलीव अपनी पीरियोडिक टेबल में, हमें पता ही नहीं है इसको कहां रखें। तो भैया ये भी हमारे लिए डीमेरिट है, एक डीमेरिट। और आगे बढ़ते हैं, ठीक है। सो, अब जो मैंने आपको इतना देर में समझाया वहीं यहां पर एक स्टेटमेंट, एक लाइन के तौर पर आपकी स्क्रीन के सामने अवेलेबल है। As atomic weight of isotope differ, they should have placed in different position in Mendeleev's periodic table. ठीक है, but there were no such places for isotopes in Mendeleev's table. तो ये हो गई आपकी किताबी लैंग्वेज, जिससे आपको बोर्ड जैसे एग्जामिनेशन में मार्क्स मिलेंगे, बट जेईई मेंस और नीट और एडवांस जैसे एग्जामिनेशन में सिर्फ आपका common sense, sense of humour ही काम आएगा। ठीक है ना, आगे बढ़ते हैं। नाउ अब हम बात करते हैं नेक्स्ट डीमेरिट की, और वो नेक्स्ट डीमेरिट क्या है मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल का, वो है एलिमेंट की एनोमोलस पेयर। एनोमोलस पेयर क्या होता है मैं आपको अब समझाता हूं।
एलिमेंट्स का ऐसा पेयर, एलिमेंट्स का ऐसा पेयर जहाँ पे प्रॉपर्टी सेम नहीं मिल रही है। कैसे? यहाँ पर कुछ ऐसे एलिमेंट्स का पेयर अवेलेबल है, यहाँ पर कुछ ऐसे एलिमेंट्स का पेयर भी अवेलेबल है जो कि increasing order of atomic weight के करस्पॉन्ड नहीं आते। कैसे समझाता हूँ। तो आप ये मान के चलिए पोटेशियम के पहले रखा गया है आर्गन को और निकल के पहले रखा गया है कोबाल्ट को, ठीक है। तो एक पेयर हो गया आपका पोटेशियम और आर्गन का, और एक पेयर हो गया आपका निकल और कोबाल्ट का। आर्गन पोटेशियम से पहले रखा गया है मेंडलीफ की पीरियोडिक टेबल में, और कोबाल्ट निकल से पहले रखा गया है मेंडलीफ की पीरियोडिक टेबल में, ठीक है। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि आर्गन का एटॉमिक वेट है 39.9 और पोटेशियम का एटॉमिक वेट है 39.1। तो कॉमन सेंस की बात है, आर्गन को जो कि ज्यादा एटॉमिक वेट वाली स्पीशीज है उसे इंक्रीजिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग पोटेशियम के बाद होना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं है। सिमिलरली कोबाल्ट 58.9 उसका वेट है और निकल 58.6 उसका वेट है। तो भले ही आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पर कि एलिमेंट्स के वेट में माइनर सा डिफरेंस है, वो भी पॉइंट में, ठीक है ना। जैसे आर्गन और पोटेशियम के बीच 0.8 का डिफरेंस है, ठीक है, कोबाल्ट और निकल के बीच 0.3 का डिफरेंस है, बट डिफरेंस तो है ना, ज्यादा तो कोबाल्ट है निकल और कोबाल्ट में, यहाँ पे ज्यादा तो आर्गन है, आर्गन और पोटेशियम में, तो कायदे से इन्हें बाद में होना चाहिए था, लेकिन है पहले। तो ऐसे एलिमेंट्स एनामोलस पेयर कहलाते हैं। तो ये आपका पहला पेयर है, ठीक है, ये आपका दूसरा पेयर है। तो ऐसे पेयर्स क्या कहलाते हैं आपके, एनामोलस पेयर कहलाते हैं, ठीक है ना। ना थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, फिर अगले डीमेरिट की तरफ चलता हूँ मैं। अगला डीमेरिट क्या है, सुनना मेरी बात। ऐसे एलिमेंट्स जिनकी प्रॉपर्टी सेम है उन एलिमेंट्स को डिफरेंट ग्रुप में रखा गया है। लाइक एलिमेंट्स मतलब सेम प्रॉपर्टी, ठीक है, समझ में आ रही मेरी बात। तो ऐसे एलिमेंट जैसे एग्जांपल के तौर पर मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि ये गोल्ड और प्लेटिनम है, ठीक है, सेम प्रॉपर्टी वाले एलिमेंट हैं, लेकिन इन्हें मेंडलीव ने अपनी पीरियोडिक टेबल में डिफरेंट ग्रुप में जगह दी है, ठीक है। Similarly unlike elements, unlike element मतलब सेम प्रॉपर्टी नहीं है, ठीक है ना। मैं ऐसे लिख देता हूँ डिसिमिलर प्रॉपर्टीज, डिसिमिलर प्रॉपर्टी, ठीक है, उन्हें जगह दी गई है सेम ग्रुप में, ये भी एक डीमेरिट है, ठीक है, ये भी एक डीमेरिट है। अब मैं यहाँ पे आपको और अच्छे से समझा देता हूँ कि ठीक है, तो अब मेरी बात सुनना है यहाँ पे, जैसे कि कॉपर, गोल्ड और सिल्वर है, ठीक है, सॉरी कॉपर, सिल्वर और गोल्ड, इन्हें रखा कहाँ गया है? फर्स्ट ग्रुप में रखा गया है। फर्स्ट ग्रुप में कैसे, अभी मैं बताऊंगा किसके साथ रखा गया है, सोडियम और पोटेशियम के साथ, ठीक है ना, समझ में आ रही मेरी बात? जबकि ये प्रॉपर्टी में डिफरेंट है, ये आपके अलग एलिमेंट है, वो आपके अलग एलिमेंट है। ये ट्रांजिशन, सॉरी हाँ, ये ट्रांजिशन एलिमेंट्स हैं और वो एल्काइली मेटल्स हैं, ठीक है ना। Then अच्छा, अब इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे भी बताया गया, लेकिन अभी इस चीज़ का कोई मतलब नहीं है। थोड़ा और आगे बढ़ता हूँ मैं, यहाँ पे अच्छे से देखिएगा। अनलाइक एलिमेंट में मैं क्या समझाना चाहता हूँ कि भाई आपको मैंने बताया कि जो सेम ग्रुप है, सुनना जरा, सेम ग्रुप आपकी स्क्रीन के सामने अवेलेबल है। Same group in the sense first group. Mendeleev ने दो कैटेगरी में डिवाइड किया था ग्रुप्स को, फर्स्ट ए और फर्स्ट बी। फर्स्ट ए को उसने क्या कहा था कि नॉर्मल एलिमेंट्स हैं, है ना, तो नॉर्मल एलिमेंट्स में lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium है। ये क्या है, जनरली मोर रिएक्टिव होते हैं, अल्काइली मेटल है, नॉर्मल एलिमेंट्स इनको कहा गया। अब देखो फर्स्ट बी में ही कॉपर, सिल्वर और गोल्ड को रखा गया, जो कि नेचर में लेस रिएक्टिव है, कॉइन मटेरियल है, ये प्रॉपर्टी है इसकी, ठीक है, ट्रांजिशन एलिमेंट इन्हें कहा जाता है। तो समझ में आ रही मेरी बात? सो, अब मेरी बात अच्छे से सुनिएगा। डीमेरिट्स के बारे में मैं आप लोगों को बता ही रहा था, ठीक है। मैंने आप लोगों को जस्ट अभी थोड़ी देर पहले एक बात बताई थी कि अनलाइक एलिमेंट्स जो हैं उन्हें सेम ग्रुप में रखा है according to Mendeleev'sPeriodic table, ठीक है। अब मेंडलीव ने क्या सोच के रखा वो तो मुझे नहीं पता, लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि उसके क्या डीमेरिट्स आपके सामने नजर आएंगे, ठीक है। जस्ट सपोज एग्जांपल के लिए मैं आपको बताना चाहता हूं कॉपर, सिल्वर और गोल्ड, ठीक है, कॉपर, सिल्वर और गोल्ड। अब सबसे पहले इन तीनों एलिमेंट्स के बारे में सोचते हैं कि ये तीनों एलिमेंट्स है क्या, ठीक है। मेरी बात अच्छे से सुनना। अगर मैं इनकी फिजिकल या केमिकल प्रॉपर्टी के बेसिस पर बात करूं तो मैं सबसे पहले फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में बात करता हूं, ओके। कॉपर, सिल्वर, गोल्ड, ये तीनों एलिमेंट कॉइन मटेरियल के तौर पर भी जाने जाते हैं। कॉपर का भी सिक्का बनाया जा सकता है, सिल्वर का भी सिक्का बनाया जा सकता है, गोल्ड का भी कॉइन बनाया जा सकता है। कॉइन मटेरियल में इनकी लिस्टिंग होती है, ठीक है। So guys, copper, silver, gold जो है उसे फर्स्ट ग्रुप में रखा गया है सोडियम और पोटेशियम के साथ, along with sodium and potassium, ठीक है।
जबकि उनकी प्रॉपर्टी सेम नहीं है। ठीक है, आप इस पॉइंट ऑफ व्यू से ही समझिए कि अनलाइक एलिमेंट का मतलब क्या होता है, मैं आपको बताता हूं। अनलाइक एलिमेंट का मतलब होता है डिसिमिलरिटीज, ठीक है, डिसिमिलर प्रॉपर्टीज, ठीक है, अनलाइक एलिमेंट मतलब डिसिमिलर प्रॉपर्टी, उन्हें सेम ग्रुप में रखा गया है। अब भाई ये कॉइन मटेरियल को आप रख रहे हैं एल्कलाई मेटल के साथ, यानी कि प्रॉपर्टीज इसकी और यहां पर सोडियम पोटेशियम की डिफरेंट है, फिर भी इन्हें सेम ग्रुप में रखा जा रहा है। समझ में आ रही मेरी बात? समझ में आ रही? नाउ अब हम जानते हैं कि सोडियम और पोटेशियम जिस ग्रुप से बिलोंग करते हैं वहां पर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो जनरली लिखा जाता है that is N S one. Sodium और पोटेशियम के आउटर मोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है ना, एन एस वन। इसके आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब मेरी बात और अच्छे से सुनिएगा और समझिएगा। इसी तरीके से और अच्छे से मैं कैसे समझाऊंगा कि गाइज जो मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल है उसमें जो फर्स्ट ग्रुप है, मेंडलीव ने ग्रुप्स को सब ग्रुप्स में कैसे कैटेगराइज किया था, ए और बी करके, मैंने आपको पहले भी बता दिया था, ठीक है। सो फर्स्ट ग्रुप को फर्स्ट ए और फर्स्ट बी करके कैटेगराइज किया गया। फर्स्ट ए में रखे गए हैं अल्कलाई मेटल्स, यानी कि lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium, ठीक है। अब ये जो अल्कलाई मेटल है जनरली इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है एन एस वन, ठीक है। इन सब के आउटर मोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन यानी कि सिंगल इलेक्ट्रॉन अवेलेबल है। ये जो एलिमेंट्स आप लोग दिखाई दे रहे हैं अल्कलाई मेटल्स, गाइस ये होते हैं more reactive, known as alkali metal. इन्हें ही यहां पर मेंडलीव ने नॉर्मल एलिमेंट प्रोनाउंस किया था, इन्हें ही नॉर्मल एलिमेंट्स कहा जा रहा है। और वहीं दूसरी तरफ फर्स्ट ग्रुप के फर्स्ट बी सब ग्रुप में डिफरेंट प्रॉपर्टी वाले ग्रुप्स, सॉरी एलिमेंट्स पटक दिए। कॉपर हो गया, गोल्ड हो गया, सिल्वर, ठीक है, कॉपर, सिल्वर, गोल्ड, ये लेस रिएक्टिव कॉइन मटेरियल, इन्हें ट्रांजिशन एलिमेंट भी कहते हैं। तो ये कहानी है किसकी, मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल के डीमेरिट्स की, जिसमें अनलाइक एलिमेंट जो कि डिसिमिलरिटीज दिखाते हैं प्रॉपर्टी के करस्पॉन्डिंग, उन्हें सेम ग्रुप में रखा गया है। Same group in the sense what, same group in the sense first group जिसे कैटेगराइज किया गया है फर्स्ट ए और फर्स्ट बी में। फर्स्ट ए में अल्कलाई मेटल्स रखे गए हैं lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium, जो कि मोस्टली रिएक्टिव एलिमेंट्स होते हैं, नोन एज अल्कलाई मेटल, और इन्हें ही नॉर्मल एलिमेंट्स में काउंट किया जा रहा है। वहीं दूसरी तरफ फर्स्ट बी में कॉपर, सिल्वर और गोल्ड नाम की ट्रांजिशन मेटल रखी गई हैं, जो कि लेस रिएक्टिव होती हैं, जो कि basically coin material property based होती हैं। ओके।